नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको दिल से बहुत स्वागत करता हूँ। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट और उसके टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में चर्चा करूँगा और कुछ गुड न्यूज़ के बारे में भी और बैड न्यूज़ के बारे में भी चर्चा करूँगा कंपनीज के ऊपर। अभी फिलहाल के लिए क्या न्यूज़ है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, तो इस चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो फर्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है टाटा टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। तो टाटा टेक्नोलॉजीज लिमिटेड के ऊपर मैं बहुत पहले मैं बता चुका हूँ कि जिस तरीके से कंपनी का सिचुएशन बना है, अगर टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ, जिस तरीके से सिचुएशन बना है आप ध्यान से देखेंगे तो कंपनी इसके ऊपर लगातार क्या है, एक प्रेशराइज है। प्रेशराइज मतलब कंटिन्यूसली गिरावट का माहौल है। तो एक फाइनली यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ था, मगर ब्रेकआउट कंफर्म नहीं हुआ। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि कोई भी कैंडल अगर ब्रेकआउट होता है तो नेक्स्ट कैंडल उसके ऊपर स्ट्रांगली क्लोजिंग होना चाहिए, तभी एक अप ट्रेंड जाने का कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे भी देखिए एक ब्रेकआउट हुआ और स्ट्रांगली क्लोजिंग कैंडल नहीं हुआ। यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, क्लोजिंग कैंडल तो हुआ, मगर ऊपर साइड में जो दो स्ट्रांगली इसका रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करना पड़ेगा तभी वो ऊपर जाएगा। क्योंकि अगर इसको ब्रेक करे तो एक पैटर्न क्रिएट होगा, एक कप विद हैमर पैटर्न्स बन सकते हैं और इसको बनने के बाद एक बड़ा धमाका होने का चांसेस दिखेगा। अभी टाटा टेक्नोलॉजी के ऊपर एक गुड अपडेट भी है जो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। आप देख सकते हैं इंडियाज टेक इंजन जो प्लेटफॉर्म है, जो कंपनीज है, is primed for an AI boost. मतलब जो एआई टेक्नोलॉजीज है उस, उस एआई टेक्नोलॉजीज बेसिस में इसको बूस्ट किया जा रहा है। मतलब कंपनी इस सेक्टर में अच्छा खासा आ, मतलब एंगेज होने जा रहा है एआई सेक्टर के ऊपर, क्योंकि बताया जा रहा है कि कंपनी आ, का बीएमडब्ल्यू से एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट भी मिला और वो भी एआई के ऊपर ही काम करेंगे। और इस आ, जो टाटा टेक्नोलॉजी कंपनी है इसको एक अच्छा खासा बूस्ट भी मिलने वाला है, क्योंकि कंपनी ये बता रहा है कि that will help India takes bigger share of the global four trillion digital services trade. मतलब कितना बड़ा डिजिटल सर्विसेज ट्रेड हो रहा है वो और अपकमिंग टाइम्स में होने वाला है, आप इस डेटा को देखकर ही समझ सकते हैं। तो टाटा टेक्नोलॉजीज कंपनी कोई ख़राब कंपनी है, एक टाटा ग्रुप की एक बेस्ट कंपनी है और कंपेयर करूँ बाकी कंपनी से टॉप फाइव टॉप फोर में कंपनी का नाम देखने को मिलेगा। और सबसे मज़ेदार बात यही है कि कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ, कंपनी का सेल्स ग्रोथ, उसके साथ साथ कंपनी का आरओसी, देखिए सब कुछ आपको बेस्ट दिखेगा और कंपनी का कर्जा भी एकदम ना के बराबर है। ये सारे पॉइंट्स को आप जरूर ऑब्जर्व करना, उसके बाद काम करना, क्योंकि कंपनीज का जो ग्रोथ है वो आप देख सकते हैं के पी आई टी जो टेक्नोलॉजीज है, इस कंपनी का जो ग्रोथ है वो, वो जिस तरीके से हो रहा है उससे कई गुना ज़्यादा टाटा टेक्नोलॉजी के ऊपर ग्रोथ हो रहा है। तो ऑब्वियसली इस कंपनी के आगे बढ़ने का चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि कंपनी जिस जिस सेक्टर के जिस जिस प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है वो प्रोजेक्ट मैं पहले ही आपको शेयर कर चुका हूँ। कंपनी का बेसिकली सर्विसेज के ऊपर है और वो भी ऑटोमोटिव के ऊपर। ऑटोमोटिव मतलब ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्रीज के ऊपर 77% बिजनेस इसी से आ रहा है। बाकी जो टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस है उसके ऊपर 22% का बिजनेस आ रहा है और टोटली इंजीनियरिंग सेगमेंट के ऊपर काम कर रहा है। इंजीनियरिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर कंपनी का काम कर रहा है और बेसिकली कंपनी का जो बिजनेस है वो इंडिया से लेकर यूके, नॉर्थ अमेरिका, साथ ही साथ वियतनाम एंड आदर्स जगह पे जैसे यूरोप में और साथ ही साथ अदर्स कंट्रीज में कंपनी बिजनेस कर रहा है। तो ओवरऑल इस कंपनी के बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो कंपनी ऑब्वियसली पॉजिटिव है, फ्यूचर में आगे बढ़ने का दम रखते हैं। बाकी देखिए इस कंपनी के टेक्निकली बेसिस में पहले ही बोल चुका हूँ, जब तक मुझे कोई पैटर्न ना दिखे, यहाँ पे मुझे एक पैटर्न देखने को मिल सकता है। यहाँ पे अगर एक कप बने और उसके बाद एक हैंडल पैटर्न बने तो यहाँ पे मैं कुछ क्वांटिटी ऑब्वियसली एंट्री लूँगा, क्योंकि इसका जो टारगेट रहेगा वो लाइफ टाइम हाई के नीचे रहेगा। तो हमेशा जब भी कुछ मतलब बीच में कोई भी कप विथ हैंडल पैटर्न्स बने और उसके हायर लेवल में और हायर लेवल के नीचे अगर टारगेट बने तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा है उस लेवल तक जाने का वो जाने का वो कोशिश करेंगे। तो बाकी जब पैटर्न्स कंप्लीट होंगे तब मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। तो आपके क्या राय है इस कंपनी के ऊपर जरूर कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है एक्साइड इंडस्ट्रीज लिमिटेड। देखिए एक्साइड इंडस्ट्रीज लिमिटेड के ऊपर मैं पिछले एक दिनों में वीडियो बना के शेयर किया था कि मेरा जो एंट्री था उस एंट्री लेवल के बहुत दिनों के बाद उस लेवल को ब्रेक किया और बहुत शानदार तरीके से ब्रेकआउट देखने को मिला, क्योंकि आप सभी जानते हैं बड़े दो दिग्गज कंपनी जैसे आप देख सकते हैं हुंडई मोटर्स एंड किया, ये दोनों के जो ईवी का बैटरीज का जो पार्टनरशिप है वो किसके साथ किया है, एक्साइड के साथ। तो ये न्यूज़ आने के बाद ही मार्केट में इस कंपनी के रॉकेट बन चुके हैं। तो जैसे आप चार्ट को देखेंगे आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे पैटर्न क्रिएट हुआ था, किस तरीके से सिचुएशन बना था और आज कहाँ पे क्या एक रॉकेट जैसा कंपनी का परफॉर्मेंस हुआ। अगर मैं एक साइड के चार्ट पैटर्न्स को आपको दिखा दूँ, एक पैटर्न बना है जिस पैटर्न के बेसिस में मैंने एंट्री लेके रखा हो और बहुत पुराना एंट्री है, मतलब बहुत पहले से एंट्री लेके रखा हो, 2018 से लेकर एक कप बना, एक लंबा सा कप बना, उसके बाद हैंडल बना। देखिए बहुत बार मैं बोल चुका हूँ, कभी-कभी होता है क्या है ना, कुछ सेक्टर के पाँच पाँच से छः साल तक कोई कुछ खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलता और उस टाइम में अगर ब्रेकआउट होता है तो एक लंबा धमाका आपको देखने को मिलेगा। तो फाइनली क्या हुआ, फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट होने के बाद देखिए कंपनी धीरे धीरे करके वो ऊपर जा रहा है और कितना हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हुआ आप देख सकते हैं। इस तरीके से वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट होने का मतलब है कंपनी आगे जाकर ही दम लेंगे। है, इसका मतलब है नहीं कि दो दो तीन दिन से ही दो तीन दिन के माध्यम से ही वो टारगेट को अचीव करेंगे। ऐसे होगा नहीं, ऐसे होगा होता तो बहुत कुछ हो जाते। तो यहाँ पे आ, सारी चीज़ों को समझ कर काम करना पड़ेगा। सारी चीज़ें आप देखेंगे तो पैटर्न कुछ इस तरीके से ही बना है जिस पैटर्न के बेसिस में कंपनी आगे बढ़ने का दम रखते हैं। बाकी आ, इस कंपनी के ऊपर जो गुड न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर किया हूँ उसके साथ साथ और एक गुड न्यूज़ है। आप देख सकते हैं Exide Industries to acquire 26% stake in Indian solar power company. तो ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा अपडेट है क्योंकि कंपनी बैटरीज बनाने के साथ साथ अभी सोलर पावर कंपनी को भी एक्वायर कर रहे हैं, मतलब सोलर पावर कंपनी को भी खरीदारी कर रहे हैं। आप देख सकते हैं battery manufacturing Exide Industries has agreed to acquire 26% stake और वो भी क्लीन मैक्स जो आर्केडिया है इस इस तरीके से कंपनी को 53.5 मिलियन इंडियन रुपीस देकर 26% स्टेक यहाँ पे खरीदारी किया जा रहा है। तो एक बहुत बड़ा कंपनी का ग्रोथ होने का चांसेस ज़्यादा और भी बढ़ने जा रहा है क्योंकि कंपनी खुद की बिजनेस के साथ साथ कंपनी सोलर प्रोजेक्ट के ऊपर भी काम करना स्टार्ट किया है, तो जिसके चलते कंपनी का ग्रोथ और भी ज़्यादा बढ़ने का यहाँ पे पॉसिबिलिटी देखने को मिलेगा। ये सारे बात मैं इसीलिए आपके साथ शेयर करता हूँ क्योंकि जब आप, आप किसी कंपनी के ऊपर काम करें तो आपके कॉन्फिडेंस लेवल सही रहे कि हाँ मैंने जिस कंपनी के ऊपर बाई किया हूँ और जिस कंपनी के ऊपर मैं काम कर रहा हूँ वो कंपनी के फ्यूचर में ग्रोथ होने का चांसेस है, क्योंकि आपको सामने ही दिख-, देखने को मिलेगा कि कंपनी को किस तरीके से प्रोजेक्ट मिला है और किस तरीके से वो आगे बढ़ने का दम रखते हैं। अभी देखिए कितना प्रोजेक्ट मिला वो मैं आपको दिखा दूँ तो आप देख सकते हैं कंपनी का जो आदर्श एसेट है उसमें आप देखेंगे तो ट्रेड रिसीवेबल मतलब कितना ट्रेड रिसीव हुआ। अभी देखिए ट्रेड कितना रिसीव हुआ, 590 करोड़ से बढ़ते बढ़ते आज 1300 करोड़ के आसपास चला गया, मतलब एक बेस्ट तरीके से कंपनी का ट्रेड रिसीव होता देखने को मिले। कैश इक्विपमेंट के बारे में बात करें तो कंपनी के हाथ में कैश भी है कितना 104 करोड़। हाँ मान लेता हूँ कंपनी के पास कर्जा है, मगर कर्जा उतना ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 750 करोड़ के आसपास कर्जा है। वो इजीली उस कर्जे को मिटा सकता है क्योंकि कंपनी के जो रिजर्व है वो लगातार बढ़ते चले गए। तो जो इतने सारे पॉइंट्स पॉजिटिव है, क्या उस कंपनी के ऊपर डरना चाहिए? मेरे हिसाब मतलब मैं तो खुद इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू करूंगा। बाकी आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना। और देखिए जिस जितने सारे ट्रेड्स मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मेरा खुद का ट्रेड है और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो प्लीज़ कोई भी कंपनीज के ऊपर बाय एंड सेल करना है तो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से sell sell buy and sell करिए। आपके जो एडवाइज़र है उसके साथ बातचीत करके काम करिए, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ कि मैं आपको बाई सेल का एडवाइस दूँ। तो एडवाइस देना मेरा काम नहीं है, मेरा काम है सारी चीज़ों को आपके साथ शेयर करना, सारे डेटा को आपके साथ शेयर करना, उस डेटा को वेरीफाई करके काम करना आपके काम है। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। देखिए कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के बारे में बात करूँ, इस कंपनी छोटा है फिर भी दम है बहुत, क्योंकि कंपनी डिफेंस सेक्टर के ऊपर काम कर रहा है और गवर्नमेंट डिफेंस सेक्टर के ऊपर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट पहले ही कर चुके हैं और भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, क्योंकि मोदी गवर्नमेंट ने पहले ही अनाउंसमेंट कर चुके हैं कि नेक्स्ट, नेक्स्ट कुछ ईयर्स में डिफेंस सेक्टर के ऊपर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट और भी किया जाएगा। अगर डिफेंस सेक्टर के ऊपर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया जाएगा तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होगा? कोचिन शिपयार्ड को, क्योंकि कोचिन शिपयार्ड एक ऐसे कंपनी है जो लगातार ग्रोथ इसीलिए कर रहा है क्योंकि इस कंपनी को लगातार गवर्नमेंट से प्रोजेक्ट मिलते चले जा रहे हैं। अभी इस कंपनी के ऊपर मैं डायरेक्टली मैं अपडेट के बारे में बात करूँ, देखिए कंपनी का परफॉर्मेंस वाइज कंपनी का वैल्यूएशन में सस्ता है, R O C R O E average के आसपास है, इनकम भी ज़बरदस्त है, डेप्थ ना के बराबर है, प्रमोटर के पास होल्डिंग्स भी अच्छा खासा है। उसके साथ साथ कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट वो भी देखेंगे तो सेल्स बढ़ा, कंपनी के एक्सपेंस कंट्रोल में रखा, कंपनी के नेट प्रॉफिट वो भी देखिए एक रेंज के हिसाब से नेट प्रॉफिट कंटिन्यू हो रहा है, मतलब 240 करोड़ 250 करोड़ इस तरीके से रेंज के अंदर कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी देखने को मिला है। तो बाकी एज ए इन्वेस्टर देखिए वो भी इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर रहे हैं, चाहे एफ I S हो चाहे डी एस हो चाहे पब्लिक हो। आप कह सकते हैं कि इंस्टीट्यूशन उतना ज़्यादा होल्डिंग क्यों नहीं किया, क्योंकि देखिए कंपनी एक गवर्नमेंट कंपनी है और सरकारी कंपनी के ऊपर इंस्टीट्यूशन तब बाई करते हैं जब उस कंपनी का मार्केट कैप ज़्यादा होते हैं। तो कोचिन शिपयार्ड का मार्केट कैप कितना है? अट्ठाईस हज़ार करोड़, मतलब एक semi micro cap type company है, तो sorry semi small cap type company है, तो उस बेसिस में कंपनी इसके ऊपर ज़्यादा निवेश नहीं किया गया। अभी कोचिन शिपयार्ड के ऊपर दो गुड अपडेट है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप देख सकते हैं एक अपडेट है कोचिन शिपयार्ड साइन, आप देख सकते हैं साइन कर चुके हैं किसके ऊपर, आ, मतलब रिपेयर एग्रीमेंट किया है और वो भी यूएस नेवी के साथ। तो एक बिग अनाउंसमेंट है। ऑब्वियसली यूएस नेवी आप सभी जानते हैं एक स्ट्रॉन्ग नेवी है, तो उस नेवी के साथ एक बिग डील किया है कि उसके जितने सारे आ, मतलब नेवी के जितने सारे इक्विपमेंट है उसको रिपेयर करने का काम कौन करेगा? कोचिन शिपयार्ड करेगा। तो ऑब्वियसली एक बिग अपॉर्चुनिटी है कंपनीज के लिए, क्योंकि कंपनी खुद की कंट्रीज के भी प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है और बाहर की कंट्रीज के भी प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है। तो ये एक बिग अपॉर्चुनिटी, एक बिग पॉजिटिव पॉइंट मेरे हिसाब से देखने को मिला और इसी बात को नेक्स्ट डे में भी इसी बात को कहा जा रहा है। तो कोचिन शिपयार्ड के ऊपर जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न बना वो मैं एक बार आपको दिखा दूँ। देखिए मैं एक टेक्निकली चार्ट पैटर्न का यूज़ करके काम किया हूँ, जहाँ पे यहाँ पे एक क्या बना, एक रेंज बना और जब ब्रेकआउट हुआ था तब मैं इंतजार किया कि कब रिटेस्ट करेगा उस लेवल को, तब मैं एंट्री लूँगा। तो फाइनल रिटेस्ट, रिटेस्ट किया और रिटेस्ट करने के बाद जो ग्रीन कैंडल यहाँ पे बना उस ग्रीन कैंडल के ऊपर मैंने एंट्री लिया और मेरा स्टॉप लॉस रखा, जो इसका रेंज था उसी रेंज के स्टॉप नीचे स्टॉप लॉस रखा और मैं टारगेट लेकर चल रहा हूँ one is to three ratio का। और कंपनी ऑलमोस्ट एक अच्छा खासा फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा टारगेट यहाँ पे दे चुके हैं। अभी आ, मुझे लगता है और भी थोड़ा सा टाइम लगेगा टारगेट पाने में, क्योंकि इतना आसानी से वो टारगेट का अचीव नहीं करेंगे, थोड़ा सा टाइम लग सकता है। और मैं one is to three ratio का टारगेट लेकर चल रहा हूँ। तो आप इस कंपनी को कहाँ पर तक टारगेट देखना चाहते हैं तो मुझे जरूर कमेंट्स करना।
नेक्स्ट एंड लास्ट जो कंपनी है उसका नाम है पल्सर इंटरनेशनल लिमिटेड। देखिए इस कंपनी के ऊपर निवेश करने से पहले चार चार बार सोच लेना और मैं एक डिस्क्लेमर जरूर दूँ, मेरे पास इस कंपनी का कोई भी हिस्सेदारी नहीं है और मैं हिस्सेदारी खरीदना भी नहीं चाहता हूँ क्योंकि कंपनी के मार्केट कैप से 60 करोड़ है। मैं इसीलिए इस कंपनी के बारे में चर्चा कर रहा हूँ क्योंकि एक अपडेट है इस कंपनी के ऊपर, वो है कंपनी का SPLIT का अपडेट। कंपनी 19 तारीख को उन्नीस नाइनटीन ऑफ अप्रैल एक के बदले आपको 10 शेयर देने वाला है। तो इसको देखकर खुश मत हो जाना, सारी चीज़ों को समझ कर सीख कर काम करना। तो वीडियो में जानकारी अगर अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना और इसी तरीके से वीडियो पाना है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।